हुड को शियार विच हुड को इस पर रखिये नजर राजस्तान सरकार के साथ इन्हों ने करार करा है इंफ्रा प्रोजेक्ट फाइनसिंग के लिए हुड को ने करार किया यह आपके लिए खबर आ रहे है विचासी एजर करार के तो टोटल ही डूट अब्ल होगी तो टोटेल ही डूट होगी है वन टाइम उफ बुक इंफ एक्जिस्टिंग बुक यह बहुत बड़ा करार है यह तो ख़वर हल्की ने बारी कबर है अगर हाजी पचासी जार करोड न मेरे को याद इम हो ही वह वह ल गरे प्चा के तीन साल में यह विक तीन-गुना हो सकते है अगले साल में राज्स्तान सरकार के साथ कारार ने लिए बड़ी ख़वर है एक लाग करोड का करार यह राजस्तान सरकार के साथ मुझा में थे को करने कारा है çık आपकी रेकमेंशन के रहा है, आपी मोगा दूंगा, रुको पहले, पहले राजस्तान फाक्टर, रुकेंगे नहीं नहीं तो फिर, आपको रुक जाओंगे रहा है, आपको रुक जाओंगे रहा है, आपनी तब से, I think 40-50 रुपे से आप भी रेकमेंड किये हैं, वहां से मल् आपकी नहीं नहीं है, राजस्तान स्टेट से है, और एक लाग करोड नेक्स फाइव एर्स और और बुक भी इसकी 70-80,000 करोड के लगबकी है, और प्री बजट कल अमारी आशु जी से बात हो रही थी, तो ये बोलते हैं कि 160 लोगों ने, अगर सारे अनलिस्ट का सर्वे ल जाद हो तो अभी 3-4 दिन पहले जब बजार में मारकाट मची थी, उस दिन मैंने एक ही स्टोक दिया था, लोपर के शो में, एक लिबर्टी ली थी कि एक स्टोक दोगा, और हुटको ही वो स्टोक था, उसके बाद उसके शॉर्ट टर्म टागेट सचिव हो गए, फिर ये बहुत अच्छे लेवल्स पे है, और कल जो 10 लाक करोड की हाउजिंग को मदद करने की सरकार ने बात करी है, और आज वाली ख़वर भी पॉजितिव है, उसके लिए, मुझे लगता अच्छे लेवल्स पे है, यहां पर बिलकुल खरदारी करने का मोका है, स्टोपलोस टार अने जी, मैंने कितनी बार बोला भी है, और अने बी कि एक ग्रूप ऑफ सेलेक्ट एचनाइज हैं, जो नोट करते हैं, जैसे कि जब आपने इसको हाइलेट किया था ना, दिपांशु को रोक के कि यह कहते हैं, वेट एक बार कि यह एक लाग करोड जो है, मेजर करते हैं, बट इस अनॉंस्मेंट इस गेम चेंजर और आपको जो लोग अने जी फॉलो करते हैं, उन्होंने इसको नोट कर लिया अच्छे से, बढ़िया है तो अच्छा, तो यह आप सुपर बता रहे हैं जैसे बोलते किसके चार्ट पर आ जाता है वो स्टोक, कुनाल जी कुनाल जी के लैपटोप पे चार्ट देखकर सुमिजी बताएं, जो डबल डिजिट में बहुत लोग लेवल से हम रेकमेंड करते हुए आ रहे हैं, उड़को अभी भी यहा से और उपर का तेजी दिखाने को तैयार है, सवा 300-300, यह इसके इमिजेट शॉट टम के टागे है, डेली चार्ट तो इसका बढ़िया ही है, वीकली चार्ट के अंदर भी स्टॉक ने मॉमेंटम पकड़ा हुआ है, और कल जो फॉल आया, आज का जो फॉल आया, और लास्ट दो-तिन दिनों में जो फॉल आया, महा से एक अच्छी रिकवरी है, स्टॉक यहां से 325-350, में भी आना ज़रूरी है, अगर पांच साल में आपकी एक लाक करोड की बुख, यानि कि अन एवरेज 20,000 करोड की बढ़ती है, आपकी करिंट बुख साइज का 25 परसेंट है, और पांच साल में आपकी बुख, अभी की बुख से डबल से ज़्यादा हो जाती है, और बाकी